इस चित्र में दिखते पेड पर तमाम फल लगे हैं। जब हम येश्व मसी का अनुसर्ण करते हैं तो परमेश्वर की आत्मा फलों को पैदा करने के लिए हम में कार्य करती हैं। बाइबल हमें बताती है कि परमेश्वर के आत्मा के फल प्रेम, आनंद, शान्ती, धैर्य, दयालुता, अच्छाई, वफादारी, सौम्यता और आत्मनियंत्रन हैं। येश्व ने कहा मैं लता हूँ, तुम सब शाखाएं हूँ, यदि तुम मेरे साथ रहे और मैं तुम में रहा, तो तुम अधिक फलों को धारन कर सकोगे। मृत्य शाखाएं फलों को धारन नहीं कर सकती, वे काटती जाती हैं और जलाती जाती हैं। येश्व चाहते हैं कि उनके अनुयाई अधिक फल पैदा करें। यह परमेश्वर के सम्मान में हैं तथा और लोगों की मदद करता है। मुझे आशा है कि आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए होगा। प्रिप्या लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और मिलते हैं दूसरे वीडियो में।